नमश्कार में अपनी पहली सूची जानी कर दी है और हम आपको बता दें कि आज सूने आठ सीटों पर प्रत्याश्यों के नामों का एलान कर दिया है और सिर्फ दो सीटों पर प्रत्याश्यों के नामों का एलान नहीं किया है जिसमें से एक डुम्री है और दूसरा है निर्मल महतो रुफ्तिवारी महतो इसके अलाबा लोहरदगा से निरुशाती भगत के नाम की गोशना की गई है और जुक्सलाई से रामचंद्र सही जुकपुरु मंत्री भी है इसके अलाबा इचागड से हरलाल महतो प्रत्याशी होंगे और पाकुर से अजहर इसलाम के नाम की घुशना की गई है और इसके साथ डुम्री को फिलाल होल्ड पर छोड़ा गया है क्योंकि वहां दो दावेदार बताये जा रहा है जिन मेंसे एक जसोदा देवी है दूसरे दुर्योधुन महतों है और इसी तरह से टुंडी सीट को लेकर हलांकि फिलाल वो बीजेपी और डुम्री को बिलकुल देखे अभी तक जो एंडीए के सीटों का फॉर्मूला था बटवारे का उसमें दस सीटे जो है फिलाल आजसू को दिये गए और 11 सीट जो है उसमें उमीदवार बदले गए यानि कि रोसनलाल चौदरी ही जो आजसू के नेता थे वो उमीदवार होंगे लेकिन वो कमल चाप से होंगे यानि कि बीजेपी की सदस्ता कल ही उन्होंने ली और कल साम यानि कि आधे घंटे के अंतराल वे ही जैसे ही उन्होंने सदस्ता ली उसके बाद आधे घंटे के बाद सूची जो है बीजेपी की जारी हो जाती है और उसमें रोसनलाल च पार्टी के सुप्रीमो और केंद्रिय अध्यक्ष सुदेश महतों के नाम जो है वो सिल्ली से है देखिए सबसे महतपुर्ण चीज यह है कि जो चीजें लगातार ये सामने आ रहे थी कि सुदेश महतों दो जगों से चुनाव लर सकते हैं तो फिलाल ये जो जानकारी मिलने हैं उसमें सुदेश महतों एक ही जगह से चुनाव लरेंगे और वो है सिल्ली रामगट से सुनिता चौधरी जो उपचुनाव में भी जीती हैं और वर्तमान में विधायक हैं और फिर से एक बार पार्टी ने उन पर ही भरोसा जताया है जो की चंद प्रकास चौधरी सांसत जो हैं कि रिडी के उनकी पत्नी है तो ऐसे में सुनिता चौधरी को रामगट से उमिदवार बनाया गया है लोहरदगा से नीरू सांती भगत को उमिदवार बनाया गया है और गोमिया से बात करें तो जो वर्तमान में विधायक हैं लंबोदर महतो उन पर ही पार्टी ने भरोसा जताया जुग सलाई से रामचंदर सहिस जो की पूर्व में मंतरी रहे हैं तो रामचंदर सहिस को उमिदवार बनाया है मांडू से तिवारी महतों को उमिदवार बनाया है पाकुर से अजहर इसलाम को और इचागड से हरेलाल को बनाया गया है उमिदवार तो जो सूची पहले से थी हम लोगों के पास बाइसकोप ने जो न्यूस दिखाया था जो नाम बताये थे उस पर जो है अब मुहर लग गई है और अधिकारिक रूप से आज्चु ने घोसना कर दिया है फिलहाल दो सीटे जो है इसमें डुमरी और मनोहर पूर जो की आज्चु के खाते में गई है उस पर उमिदवार के नाम की घोसना नहीं हुई है एक बार फिर ये जानकारी मिल नहीं है कि केंद्रिय समिति की बैठक होगी और उसके बाद फिर जो है संसद्य बोड की बैठक के जो है पार्टी के लिए है तो पार्टी जो है फिलहाल उस पर मंथन कर रही है लेकिन देखे बीजेपी की सूची 19 तारिक को जारी होती है और आज्चु की सूची 20 तारिक को जारी हो जाती है मतलब एक दिन आगे पीछे होता है हलांकि जो दो सहयोगी दल है आज्चु के स सामिल कराया गया है ऐसे में जेडियू के दो सीट जो है तमार और जमसेदपूर पस्चमी उस पे दोनों उमिदवार लगवकते हैं उसी के नाम पर जो है मुहर लगीगी अगर आप तमार की बात करें तो तमार से राजा पीटर को उमिदवार बनाने की संभावना है और वही जमसेदपूर पस्चमी की बात करें तो अब ये तैह हो गया है जिस तरह से बीजेपी ने पूर्बी से रगवरदास की बहु को उमिदवार बनाया है तो ऐसे में अब सर्यूरे पस्चमी से चुनाव लरेंगे जिसको लेकर के पहले से ही संभावना जता दिगई है तो आप देखना होगा कि कब तक ये मामला जो है सामने आता है फिलाल यह हम कह सकते हैं कि बीजेपी और एंडिये के फोल्डर में तो सब कुछ ठीक चल रहा है अभी के हिसाब से क्योंकि जिस तरह से बीजेपी ने एक बार में ही 66 उमिदवारों के नाम की घुसना की फिलाल अग पर बीजेपी के खाते में जाने के बाद भी उमिदवार के नाम की घुसना नहीं हुई है तो यह क्या किसी अन्य दल को दिया जा सकता है या फिर सीधा मुकावला बीजेपी का ही वहां पर होगा अपने सामने वाले उमिदवार से तो फिलाल हम यह कह सकते हैं कि बात की जा कर एक नए उमीद्वार भी आज्सू के खेमे में हैं शायद यही वज़ा है कि आज्सू अहां मंधन कर रही है देखे दुम्री जो है इस पार हॉट सीट बनता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि बेबी देवी जो है वो उपचुनौ लरी थी वो जीती स्वरगय जगरनात महतों के निधन के बाद तो उसके बाद एक दौर जो है वो तयारियों का राजू महतों का है जो जगरनात महतों के पुत्र है तो बेबी देवी के बदले क्या राजू महतों चुनावी मैदान में होंगे जो जैराम महतों है वो भी डुम्री से ही चुनाव का एलान किया है सबसे पहला नाम अपना सूची में रखा और पहले लिष्ट में ही जैराम महतों ने डुमरी को चुना कि हम वहीं से चुना रहेंगे इसलिए आजसु भी चाहते हैं कि वहाँ पर एक ऐसा मजबूत उम्मिदवार दिया जै कि दो की लराई में जो है बाजी भी माली जा सकती है तो ऐसे में बीजेपी और आजसु के वोट अगर एक जुट होकर एक जगह मिलता है तो फिर इसका फाइदा जो है कहीं न कहीं इंडिये गठबंधन को मिल सकता है तो अब आने वाला वक्त बताएगा कि जैराम का जादू चलेगा या फिर राजु महतों का या फिर ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन इस वार के चुनाव में एक सीट और होट सीट बन कर सामने आया है उसमें डुमरी है बिल्कुल तो डुमरी होट सीट बन गई है और देखे टुंडी को जो बीजेपी ने होल्ड किया है इसकी वज़ों से कई सवाल उसमे भी मदन उट रहे हैं कि टुंडी क्या आजसू को दी जाएगी क्योंकि आजसू ये सीट पहले 2014 में आजसू के फोल्डर में थी राजकिसोर में तो वहां से बिजाई हुए थे आजसू के प्रत्याशी थे तो आजसू को मदन कहीं हुए उमीद होगी कि टुंडी सीट एक बार फिर उस कास्ट के वोटरों की संख्या जो है काफी है ऐसे में उमीदवार का चैन भी उसी तरह से किया जाएगा देखिए अगर आप यहां की बात करें डुम्री की बात करें तो जैराम महतों हो या फिर राजु महतों हो या फिर ये सुदा दे भी हो ये तमाम लोग उसी विरा विरादरी साते हैं तो ऐसे में उमीदवार का चैन भी अगर आप टुंडी की बात करें तो अभी भी जो मतुरा महतों हैं वो भी उसी विरादरी साते हैं तो ऐसे में जातिगत समीकरन भी इसमें देखा जाता है उमीदवारों के चैन में तो बीजेपी अब किसे उमीदवार बनाती है अगर बीजेपी के खाते में जाती है वैसे ये जरूर है कि NDA फोल्डर में महतोंवर्ग के वोटर को असाधने के लिए आजसू का साथ और जेडियू का साथ लिया गया है तो दो सीट ही जेडियू को दिया गया है तो क्या ये भी सीट आजसू के खाते में जाती है फिलाल ये इसलिए कहा जा सकता है कि जो जारखन के चुनाव सह प्रभारी हैं है मनता विशु सर्मा उन्होंने एक बात कही है कि कहीं भी जो भी सीट बचता है उस पर आखरी वक्त तक मन्थन होगा कि किसका उमिदवार हो और वो सीट हम जीत करा है इसमें उलट फिर जो है हो सकता है हो सकता है कि आजसु कि सीट जो है बीज़ेपी के भाते में चले जै तो इसमें कोई गुरेज नहीं है अंतिम वक्त तक जो सामने प्रत्यासी होगा उसको देख करके भी निरने लिया जा जा सकता है तो अब जरूर ये है कि चुनावी जो एक तरह से घोसना के बाद पार्टियां रेस हुई है महज तीन दिन बीट चुके हैं और कुछी दिन बचे हैं नॉमनेशन के 25 तक आखरी दिन है नॉमनेशन का तो ऐसे में तमाम राजनितिक डल जोर घटाओ के साथ जल्द से जल्द अपने उमीदबार के नाम की घोशना करना चाहता है वही इंडिया जगरनात महतों अपसवर जगरनात महतों उनके पुत्र का भी नाम आ रहा है तो हो सकता है आपसू इस बात को भी देखना चाह रही होगी कि जेवें की तरफ से किसे उतार रहा जाता है और इस पर भी बहुत कोछ निरुफर कर रहा होगा बल्कुल इसी क्या इंतिजार जो और कई लोगों की नजरे इस पर टीकी भी हैं, कि इस पर निरने क्या कुछ होता है, क्या कुछ आता है, हलांकि आजसू ने आठ पृतियाशियों के नामों की सूछी जारी कर दी है, और उसमें से ज़्यादातर फर्स्ट फेच के हैं, डुम्री दूसरे चरन में डुम्री का चुनाओ होना है और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो डुम्री के अलावा ये जो मनोहरपुर सीच है उस पे आजसू को आज नहीं तो कल हो सकता है मदन चुकि अब दिन बहुत कम बचे हैं फस्ट फेच के चुनाओ के लिए 25 ता वहां से भी बिर्सा जो उमिदवार थे पिछली बार उस पर पार्टी फिर से एक बार भरोसा जता सकती ऐसी संभावना है हलांकि जमिनी हकीकत क्या है क्या बदला हुआ है कौन नई चेहरे अपनी दावेदारी पेस कर रहे हैं उनकी क्या मजबूती है उस छेतर में ये तम पेले इंतिजार इस बात कर रहेगा कि आज सु अपने मौनोहरपूर और दुम्री को लेकर सीटों की घोशना कप करती है फिलहाल इतना ही हमें देजे इजासत देखते रिए नियूस बाइस को नमश्कार